हेलो, जय हिंद दोस्तों, आशा करते हैं आप स्वस्थ होंगे। मैं विवेक अपने इस यूट्यूब चैनल करियर मिरर में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आज मैं polity का नेक्स्ट चैप्टर संविधान के स्रोत या the source of constitution, Indian constitution लेकर के आया हूं। तो इसे मैं डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूंगा। और आज से मैं अपनी टीचिंग स्ट्रेटजी में थोड़ा परिवर्तन कर रहा हूं। आज से मैं जो भी टॉपिक आपके साथ डिस्कस करूंगा उसके लास्ट में मैं आपसे टेन क्वेश्चन भी उसी टॉपिक से रिलेटेड पूछूंगा जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए होंगे। और अगर आपने उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया तो आप समझ लीजिए कि आपकी जो स्टडी है वो राइट वे में है, अदरवाइज आप खुद समझदार हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं अभी तक तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को पुश कर लीजिए ताकि आपको आने वाले मेरे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन बराबर मिलती रहे। तो बढ़ते इसी क्रम में बात करते हैं भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस की। पहला कह रहा है कि भारतीय संविधान का अधिकांश भाग जो है वो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से लिया गया। आप ये याद रखेंगे कि भारतीय संविधान के स्रोत की बात करें तो भारतीय संविधान का जो सर्वाधिक स्रोत जो लिया गया है वो है वो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस है। ये फैक्ट है, आप याद रखेंगे कि भारतीय संविधान का अधिकांश भाग कहाँ से लिया गया है तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से लिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, करा कि भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में क्या क्या लिया गया है, तो उसमें करा सबसे पहले राज्यपाल का कार्यकाल हो गया, न्यायपालिका हो गई, लोक सेवा आयोग हो गया, आपातकाल और बंद हो गया, प्रशासनिक विवरण हो गया। ये पांच बातें जो हैं भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से ली गई हैं। अब थोड़ा ये नोट हमने इसलिए लिखा ताकि आपको रिलेट कर सकें। ये नोट इसलिए कि राज्यपाल की बात करेगा तो राज्यपाल से आप तीन बातें याद रखेंगे कि राज्यपाल के कार्यकाल की बात करेगा तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस हो जाएगा। राज्यपाल की नियुक्ति की बात करेगा, राज्यपाल की नियुक्ति की बात करेगा तो कनाडा के संविधान से, और राज्यपाल के द्वारा विधेयक को सुरक्षित रखना ये भी कनाडा के संविधान से लिया गया, आप ये याद रखेंगे। फिर से सुन लीजिए, राज्यपाल का कार्यकाल है जो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से लिया गया है, और राज्यपाल की नियुक्ति की बात करेगा मतलब जो नियुक्त किया जाती है वो राज्य मतलब राज्यपाल जो नियुक्त किया जाता है वो, और उसके द्वारा राष्ट्रपति के लिए मतलब विधेयक को सुरक्षित रखना ये भी जो है वो कनाडा के संविधान से लिया गया है। न्यायपालिका हमने दूसरा पॉइंट डिस्कस किया तो न्यायपालिका से भी तीन बातें याद रखेंगे आप कि न्यायपालिका की बात करेगा तो भारत शासन अधिनियम हो जाएगा, न्यायपालिका की स्वतंत्रता की बात करेगा तो ये आपका यूएसए हो जाएगा, और न्यायपालिका के मतलब न्यायिक पुनरावलोकन की बात करेगा मतलब न्याय से संबंधित न्यायिक पुनरावलोकन की बात करेगा तो वो भी यूएसए से है। न्यायिक पुनरावलोकन क्या होता है, तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जब कोई निर्णय दे दिया जाता है उसी निर्णय को पुनः एक तरीके से उसकी जांच करना या पुनः उस निर्णय को बदलना तो उसे पुनरावलोकन कहलाता है ना, उसे पुनरावलोकन कहते हैं। तो आप याद रखेंगे न्यायिक पुनरावलोकन जो है वो भी यूएसए के संविधान से है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता, स्वतंत्रता समझते हो मतलब इसमें विधायिका और क्या बोलते हैं कार्यपालिका, ये दोनों हस्तक्षेप नहीं करेंगी न्यायपालिका में। विधायिका और जो कार्यपालिका है दोनों ही न्यायपालिका के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करेंगी। तो न्यायपालिका की जो स्वतंत्रता है वो भी यूएसए के संविधान से ली गई है। ये तीन बातें बाकी लोक सेवा आयोग आपको याद रखना है, प्रशासनिक विवरण ये भी याद रखना, आपातकालीन उपबंध आप याद रखेंगे, ये भी भारत शासन अधिनियम 1935 से लिए, इससे भी संबंधित दो बातें याद रखेंगे कि जब भी आपातकाल उपबंध की बात करेगा तो भारत शासन अधिनियम 1935, और अगर बात करेगा कि आपातकाल के समय मूलाधिकारों का स्थगन, आपातकाल के समय मूलाधिकारों का स्थगन की बात करेगा तो फिर जर्मनी का वाइमर संविधान। ठीक है, तो इतनी बातें याद रखेंगे। राज्यपाल का कार्यकाल हो गया, न्यायपालिका हो गई, लोक सेवा आयोग हो गया, आपातकालीन उपबंध हो गया, प्रशासनिक विवरण हो गया, ये सब भारत शासन अधिनियम 1935 से लिए गए हैं। राज्यपाल से संबंधित मैंने तीन बातें बताई कि राज्यपाल के कार्यकाल की बात करेगा तो भारत शासन अधिनियम 1935, उसके अलावा दो बातें बताई कि राज्यपाल की नियुक्ति हो गई और राज्यपाल द्वारा विधेयक को सुरक्षित रखना है, दोनों ही कनाडा के संविधान से हैं। न्यायपालिका से रिलेटेड भी तीन बातें बताई कि न्यायपालिका भारत शासन अधिनियम 1935 से, न्यायपालिका की स्वतंत्रता यूएसए से और न्यायिक पुनरावलोकन ये भी यूएसए से। ठीक है, आपातकाल से संबंधित भी दो बातें बताई, आपातकालीन उपबंध की बात करेगा तो भारत शासन अधिनियम 1935 और आपातकालीन के आपातकाल के समय मूलाधिकारों का स्थगन, यानी जो मूलाधिकार समाप्त हो जाते हैं उनका स्थगन जो है मूलाधिकारों का, वो जर्मनी के वाइमर संविधान से। तो आशा करते हैं आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि ब्रिटेन के संविधान से क्या लिया गया है। तो आपको बता दें ब्रिटेन के संविधान से आठ बातें ली गई हैं, आठ बातें ब्रिटेन के संविधान से ली गई। कौन कौन सी? तो ये आठ बातें ब्रिटेन के संविधान से ली गई, इसमें आप दो तीन वर्ड याद रखेंगे। एक संसदीय वर्ड याद रखें आप, ठीक, एक आपका विधि वर्ड याद रखें, एक प्रणाली वर्ड, ये तीन वर्ड याद रखें, तीन से आपके छह पॉइंट क्लियर हो जाएंगे। मतलब संसदीय शासन पद्धति की बात करेगा तब भी ब्रिटेन से, संसदीय विशेषाधिकार की बात करेगा तो भी कहां से, ब्रिटेन से, विधि के शासन की बात करेगा तो भी ब्रिटेन से, और विधायी प्रक्रिया की बात करेगा तो भी ब्रिटेन से। अब विधि से संबंधित तीसरा पॉइंट बनता है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। ये इसका एक अपवाद है कि विधि का शासन की बात करेगा तो ब्रिटेन से, विधि प्राय विधायी प्रक्रिया की बात करेगा तो भी ब्रिटेन से, लेकिन विधि द्वारा, ये द्वारा वर्ड लग गया है कि विधि द्वारा जब स्थापित प्रक्रिया की बात करेगा तो वो कहां से है, जापान से है। तो चार बातें आपको याद हो गई, दो आप याद रखेंगे संसदीय वर्ड से, दो विधि वर्ड से और दो प्रणाली वर्ड से। प्रणाली कौन सी है, एक मंत्रिमंडलीय प्रणाली और दूसरी द्विसदनीय प्रणाली। तो दोनों प्रणाली जो हैं, ये दोनों प्रणालियां कहां से ली गई हैं, ब्रिटेन के संविधान से ली गई। उसके अलावा दो बातें आप याद और याद रखेंगे, यूनिक है जो, एकल नागरिकता परमाधिकार लेख, तो ये कठिन नहीं होगा। आपको पता भारत में एकल नागरिकता है, भारत में एकल नागरिकता, ऐसा तो नहीं कि जम्मू कश्मीर की अलग नागरिकता है या मतलब आप वर्तमान में जम्मू कश्मीर की अलग नागरिकता हो या यूपी की अलग नागरिकता है और महाराष्ट्र की अलग है, ऐसा कुछ नहीं। हम सब क्या हैं, भारतीय हैं, यानी हमारी नागरिकता क्या, भारतीय। हम बोलते हैं आप कौन हैं तो आप क्या बोलते हैं, इंडियन, I am Indian, ठीक है। तो हम सब भारतीय हैं। तो हमारे यहाँ भारत में कौन सी नागरिकता है, एकल नागरिकता। और एकल नागरिकता कहाँ से ली गई है, तो ब्रिटेन से। आप ऐसे याद इसको रिलेट कर लीजिए। हम पर शासन कौन कर रहा था, ब्रिटेन। और हमको संपूर्ण राज्य, जब ये अंग्रेज लोग यहाँ से गए हैं तो उन्होंने भारत को दो भागों में तोड़ा, एक पाकिस्तान को एक संप्रभु राष्ट्र बनाया, एक भारत को बनाया, तो दोनों पाकिस्तान के जो गए वो पाकिस्तानी नागरिकता मिली, जो भारत में रहे उनको भारत की नागरिकता मिली, ठीक है। तो इससे यार रिलेट करके आप याद रखते हैं कि एकल नागरिकता ब्रिटेन से ली गई है, ठीक है। परमाधिकार लेख की बात करेगा तो परमाधिकार लेख मतलब परम लेख या परम अधिकार या श्रेष्ठ अधिकार या श्रेष्ठ विचार जो हैं ये सब कहां से लिए गए हैं? ब्रिटेन के संविधान से लिए गए हैं, आप ये भी याद रखेंगे। तो आठ बातें याद हो गई। आठ बातें याद रखने के लिए आपको तीन वर्ड याद रखने, एक संसदीय, एक विधि, एक प्रणाली। संसदीय से दो वर्ड हैं, संसदीय शासन पद्धति हो गई, संसदीय विशेषाधिकार हो गए। विधि से दो वर्ड हैं, विधि का शासन और विधायी प्रक्रिया। एक इसका अपवाद है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, तो ये जापान से संविधान से है। उसके बाद मंत्रिमंडलीय प्रणाली, द्विसदस्यीय प्रणाली, दो प्रणाली से हो गए। एकल नागरिकता, आपको पता भारत में एकल नागरिकता ये ब्रिटेन से ली गई है, और परमाधिकार लेख जो है वो भी ब्रिटेन से लिए गए हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट बात करते हैं यूएसए के संविधान से क्या लिया गया। तो उद्देशिका का विचार अभी मैंने बताया, उद्देशिका का विचार जो है, सॉरी उद्देशिका का विचार जो है ये कहां से लिया गया? यूएसए के संविधान से लिया गया। लेकिन उद्देशिका संबंधित हम चार बातें याद रखेंगे, आप याद रखेंगे कौन कौन सी उद्देशिका के संबंधित चार बातें, कौन कौन सी चार बातें हैं। पहला, उद्देशिका का विचार, जब मतलब उद्देशिका का विचार आया तो विचार कहां से आया? अमेरिका से आया। उद्देशिका की भाषा की बात करेगा, ये मैंने नोट में लिख के रखा, तो वो कहां से आई? ऑस्ट्रेलिया से आई। और उद्देशिका में न्याय के दर्शन की बात करेगा तो वो कहां से आए? वो रूस से आए। और उद्देशिका में समता, स्वतंत्रता और बंधुता के जो आदर्श हैं वो कहां से आए? वो फ्रांस से आए। तो उद्देशिका से चार देश याद रखेंगे, चार बातें याद रखेंगे आप कि उद्देशिका के विचार की बात करेगा तो आप चले जाएंगे यूएसए, उद्देशिका की भाषा की बात करेगा ऑस्ट्रेलिया, उद्देशिका में न्याय के दर्शन की बात करेगा रूस, और उद्देशिका में समता, स्वतंत्रता और बंधुता की के जो आदर्श हैं वो फ्रांस से, ठीक है। मूलाधिकार दूसरा पॉइंट है, मूलाधिकार की बात करेगा तो यूएसए से है, लेकिन अगर मूल कर्तव्य की बात करेगा तो आपको याद रखना है वो रूस के संविधान से है। दो मूल मूल से वर्ड याद रखेंगे कि मूलाधिकार जो हैं यूएसए के संविधान से हैं, जो मूल कर्तव्य हैं वो आपके कहां से लिए गए हैं? वो रूस के संविधान से लिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद न्यायिक पुनरावलोकन हो गया, अभी हमने बताया कि न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायपालिका, ये दोनों मैंने रिलेट करके बताया कि ये दोनों यूएसए के संविधान से हैं। क्यों है? क्योंकि न्यायपालिका कहां से ली गई है? वो ली गई भारत शासन अधिनियम 1935 से। न्यायपालिका की स्वतंत्रता की बात करेगा तो यूएसए हो गया, और न्यायिक पुनरावलोकन की बात करेगा तो वो भी यूएसए से हो गया, ठीक। उसके बाद उपराष्ट्रपति का पद याद रखेंगे, यूएसए से है। और महाअभियोग प्रक्रिया ये याद रखेंगे, महाअभियोग प्रक्रिया कहां से ली गई है? वो भी यूएसए के संविधान से ली गई है। यानी कि राष्ट्रपति हो गया, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं इन पर जो महाअभियोग लगेगा वो कहाँ, वो, वो कहाँ से लिया गया है? वो यूएसए के संविधान से लिया गया। तो आपको इतनी बातें क्लियर हो गई, फिर से समझ लीजिए। मैंने आपको तीन पढ़ाया अभी। भारत शासन अधिनियम 1935 से क्या लिया गया है, तुमने बताया था राज्यपाल का कार्यकाल हो गया, न्यायपालिका हो गई, लोक सेवा आयोग हो गया, आपातकालीन उपबंध हो गया, ये सब क्या है? और एक प्रशासनिक विवरण हो गया। ये सब आपके क्या हो गए? भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से लिया गया है। हमने ब्रिटेन से आपको बताया था आठ बातें ली गई, जिसमें छह को अलग कर दिया था, दो अलग को अलग यूनिक बताया था। तो छह को जो अलग किया था, छह को तीन वर्ड हमने बताया था, याद रखना, एक संसदीय, एक बताया था प्रणाली, एक बताया था विधि। तो संसदीय से दो शब्द थे, कौन कौन से? संसदीय शासन पद्धति, सा सा सा, संसदीय शासन पद्धति, और एक संसदीय विशेषाधिकार हो गया। ठीक, उसके बाद विधि का शासन और विधायी प्रक्रिया दो विधि से हो गए थे। दो प्रणाली बताई थी हमने, एक मंत्रिमंडलीय प्रणाली, एक द्विसदनीय प्रणाली, दो प्रणाली हो गई आपकी। उसके बाद दो यूनिक बताए, एक एकल नागरिकता और एक परमाधिकार लेख। ये सब आठ मिलाकर कुल मिला के कितने थे? आठ। ये सब किससे थे? ब्रिटेन के संविधान से थे। यूएसए के संविधान से क्या बताया? उद्देशिका का विचार। उद्देशिका के विचार से मैंने चार बातें बताई कि उद्देशिका के विचार की बात करेगा तो यूएसए, उद्देशिका में भाषा की बात करेगा तो आपका ऑस्ट्रेलिया, और उद्देशिका में न्याय के दर्शन की बात करेगा तो रूस, और उद्देशिका में समता, स्वतंत्रता और बंधुता के आदर्श की बात करेगा तो फ्रांस। ठीक है, मूलाधिकार की बात करेगा तो यूएसए, और मूल कर्तव्यों की बात करेगा तो रूस। ठीक है, न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायपालिका बता चुका हूं कि न्यायपालिका 1935, भारत स्वतंत्र 1935 से, न्यायपालिका की स्वतंत्रता यूएसए से, न्यायिक पुनरावलोकन यूएसए से, उपराष्ट्रपति का पद ये यूनिक है, आप याद रखेंगे, यूएसए से लिया गया है। और राष्ट्रपति, हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के प्रति महाभियोग जो है वो भी यूएसए से लिया गया है। तो नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से क्या लिया गया है। तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से दोस्तों लिया गया है इतनी बातें। एक संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आप याद रखेंगे। संयुक्त बैठक बहुत फेमस है। संयुक्त बैठक का मतलब क्या होता है? जब राष्ट्रपति राज्यसभा और लोकसभा दोनों को एक साथ आमंत्रित करता है उसे संयुक्त बैठक कहते हैं। और संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार किसे होता है? केवल राष्ट्रपति को होता है, आप याद रखेंगे। संयुक्त बैठक पूछा जाता है एग्जाम में, बताइए संयुक्त बैठक को बुलाने का अधिकार किसे है? तो केवल राष्ट्रपति को होता है। और संयुक्त बैठक का अध्यक्ष कौन होता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष जो होता है वही संयुक्त बैठक का भी अध्यक्ष होता है, आप ये भी याद रखेंगे। ठीक है, और संसद के दोनों सदनों और राष्ट्रपति इस संयुक्त अधिवेशन में, इस संयुक्त बैठक में भाग नहीं लेता है, ये भी बात, तीन बातें याद रखेंगे। संयुक्त बैठक का बुलाने का कार्य राष्ट्रपति का है, परंतु राष्ट्रपति इसमें भाग नहीं लेता है। दूसरी बात, तीसरी बात यह है कि संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष करता है। और ये सब कहां से लिया गया है? ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। उद्देशिका की भाषा मैं बता चुका हूं ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। समवर्ती सूची की व्यवस्था और उभयनिष्ठ सूची दोनों याद रखेंगे। समवर्ती सूची आपको पता है कि केंद्र और राज्य दोनों, समवर्ती सूची में केंद्र और राज्य दोनों नियम बनाते हैं, उसे समवर्ती सूची कहते हैं। और समवर्ती सूची संविधान के अनुसूची सात में वर्णित की गई है। और ये कहां से ली गई है? तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई, आप ये भी याद रखें। तो सूची वर्ड जो है वो ऑस्ट्रेलिया से आया, चाहे वो समवर्ती सूची हो या फिर उभयनिष्ठ सूची हो। उसके बाद लास्ट में याद रखेंगे व्यापार, वाणिज्य और समागम की सुंदरता नहीं है, स्वतंत्रता है। स्वतंत्रता, ये स्वतंत्रता जो है ये सब कहाँ से ली गई है? तो ये है आपकी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई। तो इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। संयुक्त बैठक याद रखेंगे और जो सूची याद रखेंगे ये दोनों कहाँ से ली गई हैं? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। उद्देशिका की भाषा मैं बता चुका हूँ ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। व्यापार वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। ये याद रखेंगे आप। ये जो समवर्ती सूची है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कनाडा के संविधान से क्या लिया गया? तो कनाडा के संविधान से छह बातें ली गई। केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था, ये इसमें दो पॉइंट देखो, ये जो पॉइंट है ये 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 एक ही पॉइंट है, ये काट देते हैं, दो बात करें तो केंद्र राज्य राज्यपालों की नियुक्ति, केंद्र के द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति, पहले पॉइंट में डिस्कस किया था मैंने, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस पढ़ाया था कि राज्यपाल की नियुक्ति की बात करेगा तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस और राज्यपाल द्वारा विधेयक को सुरक्षित रखना और या राज्यपालों की नियुक्ति करना, ये सब कहाँ से लिया गया? कनाडा के संविधान से। दोनों याद रखेंगे, कनाडा के संविधान। और केंद्र राज्य के बीच जो संबंध है यानी रिलेशनशिप, वो भी कनाडा से, का से कनाडा, का से केंद्र राज्य, ठीक, केंद्र राज्य के बीच संबंध जो है वो कनाडा के संविधान से लिए गए। और संघात्मक शासन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये संघात्मक सम, जो संघात्मक शासन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है आपका कनाडा के संविधान से। तो नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या था? आयरलैंड के संविधान से क्या क्या लिया? तो आयरलैंड पहला पॉइंट है नीति निर्देशक तत्व यानी डीपीएसपी। ये जो डीपीएसपी यानी directive principle of state policy जो है वो आयरलैंड के संविधान से ली गई है। और नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए? आयरलैंड के संविधान से लिए गए। और राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति, राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होता है वो भी कहाँ से लिए गए? आयरलैंड के संविधान से। अब याद रखेंगे उपराष्ट्रपति का जो पद लिया गया था वो यूएसए से, और राष्ट्रपति का जो निर्वाचन पद्धति है एक तरीके से वो कहाँ से ली गई है? वो आयरलैंड से ली गई है। तो याद रखेंगे अमेरिका आयरलैंड दोनों को रिलेट कर सकते हैं। उपराष्ट्रपति का पद जो था वो अमेरिका से आया था और जो राष्ट्रपति के बारे में जो निर्वाचन पद्धति की बात कर रहे हैं वो आयरलैंड के संविधान से। राज्यसभा में सदस्यों का नामांकन, आप याद रखें नामांकन और निर्वाचन, ये लिखा राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन जो है दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया। तो याद रखेंगे निर्वाचन की बात करेगा तो दक्षिण अफ्रीका और नामांकन की बात करेगा तो आयरलैंड। अब दोनों में डिफरेंस क्या है तो आपको बता दें राष्ट्रपति जो है वो चौदह सदस्यों को नामांकित करता है, जिसमें से जो राज्यसभा से थे, राज्यसभा से बारह सदस्यों को और लोकसभा से दो सदस्यों को नामांकित करता है। आप याद रखेंगे राष्ट्रपति जो कुल नामांकित, राष्ट्रपति द्वारा कुल नामांकित सदस्यों की संख्या कितनी है? चौदह, बारह राज्यसभा में और दो आपके लोकसभा में नामांकित किए जाते हैं। तो राज्यसभा में जो सदस्यों का नामांकन होता है, जो एक तरीके से मनोनयन होता है, नामांकन मनोनयन बात वही है, जो होता है वो कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति आयरलैंड से, उपराष्ट्रपति का पद यूएसए से, डीपीएसपी आयरलैंड से, ठीक है। तो नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट कह रहा है रूस के संविधान से, आपको ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि मूलाधिकार बताया था मैंने, तो वो कहाँ से लिया गया था? सोचो, वो लिया गया था यूएसए से। और मूल कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं? रूस से। प्रस्तावना में न्याय के दर्शन से, प्रस्तावना संबंधित चार बातें, वही उद्देशिका को ही प्रस्तावना कहते हैं, ठीक है, उद्देशिका को ही प्रस्तावना कहते हैं। हमने बताया था उद्देशिका के विचार की बात करोगे तो यूएसए, उद्देशिका की भाषा की बात करोगे तो ऑस्ट्रेलिया, और उद्देशिका में जो न्याय के दर्शन है वो रूस, और उद्देशिका में जो समता स्वतंत्रता और बंधुता के जो आदर्श हैं वो फ्रांस से लिए गए हैं। ठीक है, तो आपको इतनी बात भी क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, दक्षिण अफ्रीका के संविधान की बात करें। इसमें एक पॉइंट ये भी देख लीजिए कि जो मूल कर्तव्य हैं, एक वर्तमान में, एक मिनट, ये जो मूल कर्तव्य वर्तमान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है, ग्यारह, और पहले मूल संविधान में कितनी थी, मूल संविधान में थी दस, ये थे मूल संविधान में। मूल संविधान की बात करेगा तो दस और वर्तमान में ग्यारह, यानी छियासवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो के द्वारा ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा गया था। वो मूल कर्तव्य क्या था, छह से चौदह वर्ष के लिए बच्चों के निःशुल्क शिक्षा। ये ग्यारह मतलब याद रखेंगे। मूल कर्तव्य कितने हैं, टोटल ग्यारह हैं, और पहले कितने थे, दस थे। ग्यारह मूल कर्तव्य जो है सरदार स्वर्ण सिंह की समिति की अनुशंसा पर, नाम याद रखेंगे, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर छियासवें संविधान संशोधन द्वारा दो हज़ार दो में इसे जोड़ा गया था और ग्यारह मौलिक कर्तव्य बनाया गया था। ठीक, इतनी बात भी आप याद रखेंगे इससे संबंधित। बात करें दक्षिण अफ्रीका के संविधान से, तो संविधान संशोधन प्रक्रिया आप याद रखेंगे। ये संविधान संशोधन जो है वो आर्टिकल आपका तीन सौ अड़सठ, ये आपको संविधान संशोधन को बताता है। तो संविधान संशोधन जो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन किए जाते हैं वो कहाँ से लिए गए हैं, तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिए गए हैं। और राज्यसभा के सदस्यों का जो निर्वाचन, आप देखिए अभी हमने बताया था मनोनयन यानी कि नामांकन, जब भी मनोनयन नामांकन की बात करेगा तो वो आयरलैंड के संविधान से, लेकिन जब राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन की बात करेगा तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं फ्रांस के संविधान से कि फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया है। तो फ्रांस के संविधान से लिया गया है गणतंत्रात्मक वर्ड लिया गया है, और स्वतंत्रता में क्या बोलते हैं, प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुता के जो आदर्श हैं वो भी कहाँ से लिए गए हैं, फ्रांस के संविधान से लिए गए। तो आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी कि फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया, गणतंत्रात्मक वर्ड याद रखना। बाकी ये तो मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ कि प्रस्तावना संबंधित चार बातें याद रखनी है, वो चारों बातें मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें जर्मनी के संविधान से, ये भी मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ। मैंने बताया था कि आपातकाल के उपबंध जो हैं वो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस हैं, लेकिन आपातकाल के समय मूलाधिकारों का जो स्थगन है वो जर्मनी के वाइमर संविधान से लिया गया है, यानी जर्मनी के संविधान से लिया गया है। ठीक, अपनी बात आपको क्लियर हो गई होगी, तो आशा करते हैं आपको ये बात समझ में आ गई होगी। आप चलते हैं अपने इस objective based on previous year. आप कुछ आपसे मैं दस क्वेश्चन पूछूंगा इसी टॉपिक से रिलेटेड जो कि प्रीवियस ईयर पर बेस्ड होंगे, तो आप इसे ध्यान से देखें और उसका आंसर देने का प्रयास करें। और अगर आपने इनका आंसर दे दिया तो आप समझ लीजिए कि आपको ये वीडियो समझ में आया है और आपकी जो स्टडी है वो बहुत ही राइट वे में चल रही है। ठीक है, तो चढ़ते हैं इसमें दस क्वेश्चन आपसे डिस्कस कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन पहला दे रहा मूलाधिकार अमेरिका के संविधान से, बिल्कुल करेक्ट है आपका, मूलाधिकार अमेरिका के संविधान से है, बिल्कुल सही है। शासन की संसदीय प्रणाली, हमने बताया संसदीय वर्ड कहीं पर भी आ जाए आंख बंद करके ब्रिटेन चले जाइए आप, तो ये ब्रिटेन से संविधान से हो गया। आपात उपबंध के समय मूलाधिकारों का, हमने कहा अभी रिसेंट में बताया कि आपातकाल के समय मूलाधिकारों का स्थगन जो है वो जर्मनी के संविधान से है, और आपात उपबंध की केवल बात करेगा तो फिर आप चलेंगे भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस की बात करेगा। राज्य के नीति निर्देशक तत्व डीपीएसपी की बात कर रहा है, ये ये डीपीएसपी की बात कर रहा, तो डीपीएसपी कहाँ से लिए गए? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। ये आपका गलत है। ये कहाँ से लिए गए हैं? ये आयरलैंड, ये आयरलैंड से लिए गए हैं। ठीक है, ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो हैं वहां से लिए गए हैं, ऑस्ट्रेलिया से नहीं, आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। आप समझ लेना, थोड़ा राइटिंग पेन थोड़ा सही नहीं चल रहा है उसकी वजह से है। ठीक है, तो ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है डीपीएसपी वो कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड के संविधान से लिए गए। यही सुमेलित नहीं है, तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? राज्य के नीति निर्देशक तत्व, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है आपका इसका करेक्ट आंसर है। क्या पूछ रहा है? सुमेलित नहीं है पूछ रहा है, बाकी तो सारे सुमेलित हैं, यही जो था राज्य के नीति निर्देशक तत्व यही सुमेलित नहीं है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार कहां से लिएगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैंने कई बार हमने बताया था उद्देशिका से रिलेटेड चार बातें याद रखेंगे कि उद्देशिका का विचार यूएसए के संविधान से, उद्देशिका की भाषा आप याद रखेंगे ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, उद्देशिका में न्याय के दर्शन रूस के संविधान से, उद्देशिका में प्रस्ताव उद्देशिका में आपकी स्वतंत्रता, समता और बंधुता के जो आदर्श हैं वो फ्रांस के संविधान से। तो पूछ रहा भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया है इटली के संविधान से, कनाडा के संविधान से, फ्रांस के संविधान से, यूएसए के संविधान से, तो कहां से लिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा आपका, जो उद्देशिका का विचार जो लिया गया है वो यूएसए के संविधान से लिया गया, यूएसए के संविधान से लिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कि भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? पूछ रहा है हमारी भारतीय जो राजनीतिक व्यवस्था है इनमें से सर्वोच्च कौन है? तो ऑप्शन में सर्वोच्च न्यायालय दे रहा है, संविधान दे रहा है, संसद दे रहा है और धर्म दे रहा है। ये दो वर्ड पर लिख गया है, ये धर्म दे रहा है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो संविधान। हाँ, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में संविधान जो है वो सर्वोपरि है, सर्वोच्च है, ठीक, उससे बढ़कर कुछ नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, कह रहा न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था क्या की गई है, इसके बारे में बताया था कि न्यायिक न्यायपालिका से याद रखें, न्यायपालिका भारत शासन अधिनियम 1935 से ली गई थी। न्यायपालिका की स्वतंत्रता जो ली गई थी वो आपको कहाँ से ली गई थी? यूएसए से। और न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था कहाँ से ली गई है? यूएसए से। तो ऑप्शन में है क्या केवल भारत में है न्यायिक पुनरावलोकन व्यवस्था? गलत है। केवल यूएसए में है, ये भी गलत है। भारत और यूएसए में दोनों में है, करेक्ट है। न्यायिक पुनरावलोकन की जो व्यवस्था है वो भारत में भी है और यूएसए में भी है, आप ये भी याद रखेंगे। और केवल यूके में, ये भी गलत है। तो न्यायिक पुनरावलोकन व्यवस्था कहां पर है? भारत और यूएसए दोनों में है। तो ये इसका क्या हो जाएगा? Option number C correct answer. Next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत की संघात्मक व्यवस्था, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में बार बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आया हुआ है। कह रहा संघात्मक व्यवस्था में से किस देश से संबंधित है? तो हमने बताया था आपको, ऑप्शन देख लीजिए, कनाडा है, यूनाइटेड किंगडम है, यूनाइटेड किंगडम मतलब वही यूके, ब्रिटेन जिसको बोलते हैं हम, संयुक्त राज्य अमेरिका है, आयरलैंड है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों कनाडा। संघात्मक व्यवस्था जो ली गई है वो कनाडा के संविधान से ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश के संविधान से? आप आंसर देने का प्रयास करें। कह रहा भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश की देन है? तो ऑप्शन में सोवियत संघ है, ऑस्ट्रेलिया है, इटली है, कनाडा है। तो हमने बताया था जब भी सूची की बात करेगा तो आप कहाँ जाएंगे? ऑस्ट्रेलिया जाएंगे। तो समवर्ती सूची हो चाहे फिर वो उभयनिष्ठ सूची हो, दोनों ही कहाँ से ली गई हैं? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान में मूल अधिकार, अधिकारों को मतलब मूलाधिकारों की जो अवधारणा है वो किस देश के संविधान से ली गई? तो आपसे पूछ रहा है मूलाधिकारों की अवधारणा बतानी है, ये मूलाधिकार कहाँ से लिए गए? ऑप्शन में फ्रांस है, ब्रिटेन है, संयुक्त राज्य अमेरिका है, रूस है। तो जब भी मूल अधिकार की बात करेगा तो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए, और मूल कर्तव्य की बात करेगा तो वो रूस से लिए गए हैं। तो आप याद रखेंगे मूलाधिकारों की अवधारणा कहाँ से ली गई है? यूएसए के संविधान से ली गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका, ये तो नहीं हो सकता। मूल अधिकार यूएसए के संविधान से, ये भी बिल्कुल करेक्ट है आपका। भारत राज्यों का संघ है तथा संघ में अधिक शक्ति निहित है, ये कनाडा के संविधान से, ये भी करेक्ट है। संघात्मक व्यवस्था कनाडा से ली गई, आप ऐसे याद रखें। संघ राज्य संबंधों की समवर्ती सूची, समवर्ती सूची बोल रहा ऑप्शन है रूस, ये गलत है। समवर्ती सूची कहाँ से ली गई है? ये ली गई है ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, ठीक है। संघ राज्य संबंधों की समवर्ती सूची कहां से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सबसे कौन सुमेलित नहीं है? तो ये ऑप्शन नंबर डी जो है वो सुमेलित नहीं है, क्योंकि इस समवर्ती सूची जो ली गई है वो कहां से ली गई? ऑस्ट्रेलिया से ली गई, ना कि रूस से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश में हुआ था? तो ऑप्शन में जापान है, भारत है, ब्रिटेन है, अमेरिका। तो आपको बता दें, पहले आप देखिए आंसर दीजिए इसका। तो इसका करेक्ट आंसर मैं बताता हूं आपको कि इसका करेक्ट आंसर है अमेरिका। लिखित संविधान का प्रारंभ अमेरिका में हुआ था, आप याद रखेंगे। और उसके बाद आपसे पूछे अगर लिखित संविधान का प्रारंभ कहां से हुआ था? अमेरिका का। और अगर पूछे सबसे छोटा लिखित संविधान कहां का है, तो सबसे छोटा यानी कि सबसे छोटा संविधान की बात करेगा तो वो भी कहां से लिया गया है? यूएसए के संविधान से लिया गया है। सबसे छोटा संविधान की बात करेगा, मतलब सबसे छोटे लिखित संविधान की बात करेगा तो कहां से लिया गया? लिखित और छोटा, ठीक है। लिखित संविधान बात करेगा, प्रारंभ संविधान का प्रारंभ, लिखित संविधान का प्रारंभ कहाँ हुआ? तो अमेरिका से। और छोटा लिखित संविधान कहाँ का है? तो अमेरिका का। अगर पूछे इसमें जानते हो आपको कितने, सात अनुच्छेद हैं, केवल केवल सात अनुच्छेद हैं अमेरिका के संविधान में, ठीक है। तो जितने देखो अमेरिका में आ, मा और एक ही मात्रा जितने लेटर हैं, अगर वो लेटर मात्रा जोड़ दो सात ही लेटर निकलेंगे। तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कितने हैं। देखो आ एक हो गया, मा एक हो गया, मा पे एक मात्रा हो गई तीन, और रा पे रा चार हो गया, रा पे छोटी मात्रा पांच, का छह हो गया, का पे डंडा सात, सात लेटर हैं तो मिला लोग। अगर इसको छंद विच्छेद तोड़ दो सब्जी शब्दों को तो सात ही अनुच्छेद आप याद रखेंगे, ठीक है। और लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश से हुआ? तो अमेरिका से। सबसे छोटा लिखित संविधान है वो भी अमेरिका का। अगर सबसे पूछे सबसे बड़ा लिखित संविधान किसका है तो वो भारत का। भारत का जो है वो सबसे बड़ा है, सबसे ये पेन थोड़ा नहीं चल रहा है आज, एक मिनट। ये सबसे बड़ा है, आप याद रखेंगे, ठीक, सबसे बड़ा, ठीक, सबसे बड़ा मुझे भारत का सबसे लिखित संविधान की बात करें सबसे बड़ा लिखित संविधान किसका है, तो भारत का है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि बताइए निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। कह रहा विधि का शासन इंग्लैंड से, तो आप देखिए विधि का शासन ब्रिटेन से लिया गया था, ये आपका करेक्ट है। विधि का शासन ब्रिटेन से लिया गया, हमने बताया था विधि दो वर्ड हैं, दो संसदीय हैं, दो प्रणाली वाले, तो विधि का शासन पूछ रहा तो इंग्लैंड से। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ये भी देखो आ गया, ये जापान से, ये भी मैंने बताया, ये भी करेक्ट है आपका। राज्यपाल द्वारा विधेयक को सुरक्षित रखना, ये यूएसए के संविधान दे रहा है, राज्यपाल द्वारा विधेयक को सुरक्षित रखना, तो राज्यपाल द्वारा विधेयक को सुरक्षित रखना ये यूएसए के संविधान से नहीं है, राज्यपाल के द्वारा विधेयक को सुरक्षित रखना ये कनाडा के संविधान से है। कहाँ से है? कनाडा के संविधान से। और विस्तृत उभयनिष्ठ सूची की बात करेगा तो ऑस्ट्रेलिया से, ये करेक्ट आंसर आपका। तो गलत कौन सा है आपका? ये गलत हो गया कि राज्यपाल द्वारा विधेयक सुरक्षित रखना ये यूएसए के संविधान से नहीं, कनाडा के संविधान से है, ठीक है। तो आशा करते हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और ये मैंने डिटेल में बाद में जो प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन डिस्कस किए इस टॉपिक से रिलेटेड, तो इसे देखकर भी आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरे telegram channel से मिल जाएगी, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, तो आप telegram channel ज्वाइन कर और वहाँ से इसकी पीडीएफ भी ले सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है so please like, subscribe and share. धन्यवाद।